हलो फ्रेंड वेलकम टू माई चाइनल आज में भीर से आपके लिए नया वीडियो लेके आई ही हो जन जनित कोड़ंबी मसाला तो यापे में निट आई सोग्राम कोड़ंबी ली है और कोड़ंबी में डाल रहे है अभी हम आदा टीस्पून से कम हल्दी आदा टीस्पून से कम घरम मसाला और स्वादानुसा डाल रहे है नमक और थोड़ा दालेंगे धनिया पत्ता और मिला लेंगे अच्छी तरह से सभी सामगरी के साथ और ढक्के रखेंगे हम 10 मिनित अगर यह मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में बताएए कि यह मेरी रेसिपी आपको कैसे लें तो चलिए ढक्के रखा है अभी हम ग्यास चलाएंगे और ग्यास में रखेंगे कड़ाई कड़ाई गरम आ चुकी है इसमें डालेंगे हम बस वन टीस्पुन तेल तेल डालके हम डालेंगे बारिक कटी हुए मीड जरूर बनाए बहुती स्वादिष्ट बनती है और बहुती टेस्टी बनता है कोडंबी मसाला एकदम जनजनित यहाँ पे डाली है मैंने चार हरी मिर्ची अगर आपको हरी मिर्ची पसंद है तो यह डाली है नहीं तो स्किप कीजिए अभी हम डाल रहे है साबुत धनिया वन टेबल स्पून धनिया डालके अच्छे से हम पल्टा लेंगे और प्याज धनिया मिर्ची को हमें इतना ही पकाना है कि इसका बस कच्चापन निकल जाए एकदम हमें सुनेरा करने की कोई जरूरत नहीं है और अभी हम डाल रहे है ट टमाटर को भी हम पल्टा लेंगे और देखिए मैंने इतना ही भुना पैच को कि इसका कच्चापन निकल गया करीबन हमें दो से तीन मिनिट मिडियम प्लेम पे भुनना है और ये हमारा मसाला तैयार है मसाले को तोड़ा गुनगुना करेंगे और मिक्सी के जार में डालेंगे देखिए मसाला गुनगुना हो गया है अभी मिक्सी के जार में डाल रहे है जार में डालके हम मसाला तैयार कर लेंगे इसमें डालेंगे हम आदा हिंची अद्रक का तुकड़ा कट करके और एक पू थोड़ा धनिया पत्ता है, डालके हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे, और पेस्ट हमें बिल्कुल बारिक पीसना है, दरदरा नहीं पीसना है, यहाँ पर मैंने ग्याज जलाई है, और ग्याज पर रखिये कड़ाई, कड़ाई में डालेंगे दो पड़ी तेल, दो बड़ी मिनिट, और चलाती ही रहना है, जलाएंगे नहीं तो, कड़ाई में मसाला चिपकने लगेगा, और देखिए मसाला तयार हो गया है, यहाँ पर मैंने डाला है, वन टी स्पून लाल मिर्ची पावडर, और लियाता वन टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची पावडर, दोनों क मिक्स करके डाला है वन टी स्पुन डाला है चिकन मसाला और वन टी स्पुन डाला है गरम मसाला और स्वादा नुसार डालना है हमें नमक नमक डालके अच्छी तरह से मसाला मिला लेना है और मिला के हमें 2-3 मिनिट मेडियम फ्लेम पे पकाना है ताकि मसाला अच्छे से पक जाए मसाला चलाती ही रहना है ताकि कड़ाई को ना लगे और जो जार में हमने मसाला पीसा आया था मसी में थोड़ा पानी डालके मैंने मसाले में डाल दिया है तो अभी और हम पकाएंगे 2-3 मिनिट और देखिए मसाला अच्छे से पक गया है तेल भी अच्छे से चूट गया है तो अभी हम इसमें डालेंगे कोड़ंबी ये कोड़ंबी हमारी डल गई है कोड़ंबी डालके हम मिला लेंगे अच्छे से और अच्छे से कोड़ंबी मसाले में मिल गई है अभी कोड़ंबी जिसमें रखी थी मैंने उसी में एक कटूरी पानी डाला और वही पानी मसाले में डाल दिया पानी डालके हम कर्ची चलाएंगे और कर्ची चलाके हम ढखके रखेंगे दो से तीन मिनिट के लिए लेकिन बीच में आपको कर्ची देना है ताकि सबजी कड़ाई में ना चिपके और मिडियम फ्लेमी रखनी है और देखिए तीन मिनिट हो गए है और तीन मिनिट के तेल भी अच्छे से छूट गया है फिर भी हम और पकाएंगे तेन से चार मिनिट के लिए और देखिए चार मिनिट हो गए है लेकिन बीच में आपको कर्ची देते ही रहना है ताकि मसाला कडाई में ना चिपके चिपके का तो सब्जी कराब लगेगी काने में और देखिए अच्छे से और तेल छूट गया है और सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है करीब हमें दस मिनिट सब्जी को अच्छे से पकाना है और थोड़ा ढखके रखा था मैंने दो मिनिट के लिए ताकि जो दनिया पत्ता डाला उसका टेस्ट मसाले के अंदर जाए और देख के सर्व करने के लिए हमारी कोडंबी मसाला बिल्कुल तैयार है अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी में नई रेसिपी बना हो आप तक पहुचे धन्यवाद